बिस्मिल्लाइ रुख्मान जिरुहीम, अस्सलाम वालेकूम, यह स्टैटिस्टिक्स और बिजनस मैथेमेटिक्स की जो हमने सीरीज शुरू किये, इसमें बिजनस मैथेमेटिक्स का एक छोटा सा टॉपिक है, इंटरस इन अनुटी का, फर्स्ट येर में इसका, जो है, फर्स जो लगाया जाता है, वो लगाया जाता है, I equals to PNR, P into N into R, P principal amount होती है, N number of periods होते हैं, जो कि years, quarters या months में होते हैं, R rate of interest होता है, और I जो है, वो interest निकलता है, जो simple interest निकलता है, इसको हम I से रेनोट करते हैं, एक question उठाते हैं, इसका, find simple interest, simple interest, normally MCQs में इसका question दे रहा होता है, find simple interest, P 5000 है, 4 years है, और 2% per annum है, principal amount 5000 लग रही है, 4 साल के लिए लग रही है, और 2% per annum है, तो formula में अगर हम इसको put करें, I equals to PNR, P की जगा 5000 रग दिया, N की जगा 4 रग दिया, और R की जगा हमने 2% रग दिया, तो हमारा जो interest निकल रहा है, वो 400 रुपे निकल रहा है, इ अगर मैं अब आपसे ये कहूं कि अब आप interest की जगा number of years या N find out करें, तो formula हमारा same रहेगा, P 5000 ही रहेगा, R 2% ही रहेगा, I जो है क्योंकि पिछ पिछले सवार में निकाला तो तब हम वो 400 रग दिया, तो I की जगा 400 पुट कर दिया, P 5000 हो गया, N unknown है, 2% rate हमने लगाना है, इसको अगर हम solve करते हैं, तो हमारा answer जो है वो 4 years आता है, तो इसी तरह ये भी हो सकता है, कि वो R missing कर दे या ये भी हो सकता है, कि P जो है, इसमें वो missing हो, तो आप इस formula को simple interest के formula से easily ये चारों चीज़े find out कर सकते हैं, तो ये जो first year का paper है, business mathematics का, उसमें ये simple interest MCQs में अक्सर बेशतर हो पूछता रहता है, next class में फिर हम, next video में हम इंशालला जो है, वो compound amount और compound interest पर इंशालला बात करेंगे, बहुत बहुत शुक्रिया, अल्ला हाफिस